नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूं सेंसिबल के इस नए Hindi daily market analysis video में। चलिए शुरू करते हैं हमारा मार्केट एनालिसिस। सबसे पहले देखेंगे जो हमने लास्ट एनालिसिस किया था कैसा टर्नआउट हुआ है, बात करेंगे आगे मार्केट किस तरीके का हो सकता है। तो दोस्तों लास्ट कुछ टाइम से हम <clears throat> market में एक ही तरह का एनालिसिस कर रहे हैं, एक ही बात कह रहे हैं कि बस अभी मार्केट बुलिश दिखाई दे रहा है, किसी भी तरह की यहाँ पर आप शॉर्ट पोजीशन मत बनाइए। और मार्केट अभी अगर अभी का मार्केट हम देखें, यहाँ पर वीकली चार्ट अगर मैं डिस्कस करता हूँ तो वीकली चार्ट बहुत स्ट्रॉन्ग अभी मार्केट हमें दिखाई दे रहा है। जो पिछला वीक का क्लोजिंग था वो भी बहुत यहाँ पर बहुत अच्छा हमें क्लोजिंग मिला था। पिछला वीक का जो क्लोजिंग था वो बहुत अच्छा क्लोजिंग था। आज का जो मार्केट ने, आज मार्केट ने ऑल टाइम हाई मार्केट ने टच कर लिया, ठीक है। जो पिछला मार्केट ने ऑल टाइम हाई लगाया था उसके ऊपर मार्केट आज हाई टच करके आया है, उसी के आसपास मार्केट ने क्लोजिंग दिया है। यहाँ पर जो पिछला मार्केट ने ग्रीन कैंडल बनाया था उसी के आसपास मार्केट ने आज का भी क्लोजिंग दिया है यहाँ पर। तो बहुत स्ट्रॉन्ग पोजीशन में मार्केट दिखाई दे रहा है अभी मे बी। <clears throat> अब देखिए यहाँ पर नई ट्रेड क्या हमें लेनी चाहिए। मान लीजिए आप फ्रेश एंट्री मार्केट में करना चाहते हैं, फ्रेश एंट्री हम लोग सोच रहे हैं मार्केट में करने के लिए, तो फ्रेश एंट्री कहाँ पर होनी चाहिए, क्या होना चाहिए। तो उसके लिए ना सबसे पहला यहाँ पर क्वेश्चन हमेशा मैं आपसे यही कहता हूँ कि जब भी आप कोई भी ट्रेड लेने जाओ तो आप एक ही चीज़ के बारे में सोचिए कि बॉस मेरा स्टॉप लॉस क्या होगा, ठीक है। यहाँ पर अगर मान लीजिए यहाँ कहीं पर आपने बाय किया है निचले लेवल्स पे, जहाँ पर हम शुरू में बोल रहे थे कि बस यहाँ से मार्केट भी बुलिश हो सकता है, ठीक है, या फिर ये 19,600 का लेवल जब मार्केट ने क्रॉस किया था, इसके ऊपर जब क्लोजिंग दी थी इस वाले दिन, इस कैंडल वाले दिन जब मार्केट ने इसके ऊपर क्लोजिंग दी थी हमें, तब हमने कहा था कि बस अब यहाँ से मार्केट में एक अच्छा बुलिश मूव आपको देखने को मिल सकता है। देखिए कितने अच्छे तरीके से ये चीज़ टर्न आउट हुई है, अगर आप इसको गौर से देखें यहाँ पर, तो हमने कहा था कि बॉस ये 19,600 जो है ना ये बहुत मार्केट में इंपॉर्टेंट लेवल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ से पिछला ये बड़ा रेड कैंडल मार्केट ने बनाया था। जैसे ही मार्केट ने इसके ऊपर एक क्लोज दिया है उसके बाद आप देखिए कैंडल की विड्थ कितनी बढ़ने लगी यहाँ पर, और मार्केट में स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग्स मिलने लगी, मार्केट को एक स्ट्रॉन्ग बुलिश मूव मार्केट में मिलने लगे, ठीक है। जब ये मार्केट ने बुलिश मूव बनाया था तब भी हमने कहा था कि बस यहाँ से आपको एक ये बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न बनता हुआ दिखाई दे रहा है, तो अगर इसको आपको ट्रेड करना है तो हम छोटी क्वांटिटी में प्लान हमने करा था, राइट। उसके बाद हमने कहा था कि बस 19,600 अगर मार्केट क्रॉस कर जाता है तो फिर एक हमें अच्छा मूव मार्केट में देखने को मिल सकता है। एक हडल मार्केट के पास में होगा ये वाला जोन, ठीक है, which is 19,900 के आसपास वाला जोन जो ये था यहाँ पर। और मार्केट ने थोड़ा बहुत यहाँ से रिजेक्शन लिया भी, और उसके बाद फिर से आज मार्केट ने और उसके ऊपर ही गैप अप ओपन हुआ और बहुत अच्छा आज मार्केट ने अपसाइड मोमेंटम किया। देखिए जो ज़्यादातर समय जब ये ऐसा मैंने आपको कहा था कि जब मार्केट इस जोन से निकलेगा, <clears throat> आपको बिल्कुल याद होगा ये कि जब हमने कहा था कि मार्केट जब यहाँ इस जोन से मार्केट बाहर निकलेगा तो आपको इस तरीके के मार्केट में मोमेंटम दिखाई देंगे और आप कहिए कि आपको ऐसे ही मोमेंटम यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं, ठीक है। तो अभी यहाँ पर अब हमें क्या करना चाहिए, अब हमें किस तरह की ट्रेड मार्केट में प्लान करनी चाहिए। तो सबसे पहला तो मैं यहाँ से आपसे यही बोलूँगा कि यहाँ पर आप मार्केट में शॉर्ट मत करिएगा, ठीक है। किसी भी कंडीशन में आप मार्केट में यहाँ पर शॉर्ट बिल्कुल मत करिएगा, मार्केट में सेलिंग बिल्कुल मत करिएगा अभी, ठीक है। हमें बिल्कुल ये लगता रहेगा, बार बार आपको लगता रहेगा कि मार्केट काफ़ी ऊपर जा रहा है, यहाँ से और कितना ऊपर जा सकता है, इतना ऊपर नहीं जाना चाहिए, ठीक है। अगर मार्केट आपको किसी भी साइन में ऐसा दिख रहा है कि मार्केट नेगेटिव प्राइस एक्शन बना रहा है, नीचे आ रहा है, ठीक है, तो उसको आने दीजिए, वहाँ पर शॉर्ट मत करिए। आपको क्या करना है, आपको ढूंढना है सपोर्ट लेवल्स, जहाँ से मार्केट में आपको एक अपसाइड मोमेंटम मार्केट में देखने को मिल सकता है, एक अपसाइड मूव मार्केट में देखने को मिल सकता है, उसका इंतजार करना है, ना कि हमें नेगेटिव प्राइस एक्शन मार्केट में शॉर्ट करना है, ठीक है। पहली प्रायोरिटी हमारी होनी चाहिए मार्केट में बाय करने की, बाय ऑन डिप्स प्लान करने की, ये हमारी मार्केट में पहली प्रायोरिटी होनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर किस तरीके का मोमेंटम हो सकता है, यहाँ पर दो तरीके के मार्केट मोमेंटम हो सकते हैं बॉस, कि पहला मार्केट ये जो रेजिस्टेंस है यहाँ से मार्केट एक गैप डाउन ओपनिंग दे, ठीक है, इस तरीके का मार्केट मूव बनाए, यहाँ पर गैप डाउन ओपनिंग दे, यहाँ कहीं पे मार्केट टाइम बिताए, फिर अपसाइड पर निकले, ठीक है। ये तो हो गया पहला केस। दूसरा केस यहाँ पर क्या हो सकता है कि मार्केट अपसाइड पर क्रॉस कर जाए इसको, ठीक है, एक और अपसाइड पर क्रॉस कर जाए, फिर उसके बाद मार्केट यहाँ पर फिर टाइम बिताए, या मतलब अपसाइड पर क्रॉस करने के बाद इसके ऊपर थोड़ा टाइम बिताए, फिर एक अपसाइड मोमेंटम दे, ठीक है। या फिर एक क्या हो सकती है कि मार्केट एक अपसाइड एक इस तरह का कैंडल बना दे, ठीक है। अभी देखिए ये 1 2 3 4 5 6 7 दिन से लगातार मार्केट अच्छी क्लोजिंग ही दिए जा रहा है, ठीक है, पॉजिटिव क्लोज ही मार्केट दिए जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर अभी फ्रेश बाइंग करना तो मैं सजेस्ट नहीं कर पाऊंगा आपसे कि मान लीजिए अगर आपके पास कोई पोजीशन नहीं है, अगर आपके पास होल्डिंग में कोई भी पोजीशन नहीं है, तो मैं यहाँ पर बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूँगा कि यहाँ पर आप फ्रेश बाइंग यहाँ पर आप एंटर करें, यहाँ पर बिल्कुल भी यहाँ पर सजेस्ट नहीं करूँगा, ठीक है। आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, छोटी क्वांटिटी में, स्मॉल क्वांटिटी में आप प्लान कर सकते हैं कि हाँ चलो ठीक है, अगर मार्केट अगर मेरा यहाँ पर स्टॉप लॉस भी हिट होता है ना, जैसे मैंने आपको कहा कि जब भी आप ट्रेड लेने जाइए सोचिए बॉस मेरा स्टॉप लॉस क्या होगा। अगर ये क्वेश्चन जस्टिफाई हो रहा है तो ट्रेड बहुत अच्छा है, ट्रेड को बिल्कुल लेना चाहिए। अगर ये क्वेश्चन जस्टिफाई नहीं हो रहा है तो ट्रेड लेने में समझदारी नहीं है, ठीक है। सबसे पहले आपको यही चीज़ समझनी है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं स्टॉप लॉस कहाँ डालूंगा, तो मेरे पास स्टॉप लॉस डालने की यहाँ पर जगह ही नहीं है, ठीक है। एक काम मैं ज़रूर कर सकता हूँ कि मैं 50 मिनट चार्ट पे छोटे टाइम फ्रेम पे चला जाऊँ, 1 our time frame पे चला जाता हूँ और यहाँ पर स्टॉप लॉस ढूंढने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पर भी जो नियरेस्ट स्विंग है, जो एक बढ़िया स्विंग है, वो यही दिखा रहा है 19,500 वाला, ठीक है। उसके बाद में मार्केट ने एक सीधी सट रैली ही दी है, ठीक है। कोई भी अच्छा रिट्रेसमेंट यहाँ पर दिया नहीं जिसको मैं as a stop loss level market में यूज़ कर सकूँ, ठीक है। तो एक हम मे बी एक रिट्रेसमेंट के लिए वेट कर सकते हैं। अब वेट करने में ये दिक्कत है कि अगर मार्केट और ऊपर चढ़ गया तो फिर हमसे मोमेंटम मिस हो जाएगा। तो उस केस में हमें क्या करना है कि यहाँ पर एक छोटा क्वांटिटी आप प्लान कर सकते हैं। मान लीजिए कि आप 5 लॉट में ट्रेड करते थे मार्केट में, तो यहाँ पर 2 ही लगाइए, चाहे एक लॉट में या बाय करिए मार्केट में। तो उससे क्या होगा कि आपका जब मतलब स्टॉप लॉस भी छोटा रहेगा आपका, छोटा इन the sense अगर मार्केट मान लीजिए कि यहाँ से कोई नेगेटिव प्राइस एक्शन बनाता है, ठीक है, मार्केट नीचे आना शुरू कर देता है, तो आपको लॉस भी एटलीस्ट कम होगा, वहाँ से प्रॉफिट कम होगा तो कोई बात नहीं, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ पर अभी सिंपल सा हम लोग ऑब्जेक्टिव यही रखेंगे कि बॉस कि हम यहाँ पर केवल मार्केट में बाइंग के लिए सोचेंगे, किसी भी तरह की मार्केट में सेल के लिए मार्केट में प्लान नहीं करेंगे। और Nifty अगर आप देखेंगे तो बहुत स्ट्रॉन्ग स्टेट में भी लग रहा है Nifty तो, ठीक है। यहाँ से एक आइडियल केस तो देखिए मेरे हिसाब से यही होना चाहिए था कि बॉस यहाँ से मार्केट थोड़ा टाइम स्पेंड करता, फिर अपसाइड पर ब्रेक देता, तो एक हमें अच्छा मूव यहाँ पर मिल सकता था, क्योंकि ये जो गैप था मार्केट में, इस गैप को मार्केट को रिस्पेक्ट करना था, ठीक है। अब नहीं करा, मतलब अब देखिए हम ये हमारी थ्योरीज है मार्केट में कि ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, पर अगर नहीं होता है तो उसके पीछे हम बायस नहीं हो सकते हैं मार्केट में कि नहीं ऐसा तो होना ही चाहिए, ऐसा तो होना ही चाहिए, इसको यहाँ पर गिरना चाहिए, यहाँ से कंसोलिडेशन आना चाहिए, ठीक है। इतना हम उसको मार्केट मतलब सी हमारा जिस चीज़ पे कंट्रोल नहीं है उस चीज़ के पीछे रोने से कोई मतलब नहीं, राइट। अभी जो हम कर सकते हैं वो यही कर सकते हैं कि आगे आने वाले मार्केट के लिए प्लान कर सकते हैं, ठीक है। और किस तरीके का मार्केट टर्नआउट होगा उसके हिसाब से हम मार्केट में किस तरह से रिएक्ट करेंगे उसके लिए अपने आप को प्रिपेयर कर सकते हैं, और कुछ भी नहीं कर सकते, ठीक है। तो यहाँ से कुल मिला के अगर मार्केट हाई क्रॉस करता है, मार्केट थोड़ा फ्लैट ओपन होता है, इसको मैं फिर से ठीक कर लेता हूँ थोड़ा सा। अगर मार्केट यहाँ से फ्लैट ओपनिंग देता है आपको, ठीक है, फ्लैट अगर मार्केट ओपनिंग देता है, हाई क्रॉस करता है, तो यहाँ से हम फिर से मार्केट में बाय प्लान कर सकते हैं, ठीक है। बट स्मॉल क्वांटिटी अगर आप ट्रेड कर रहे हैं तो स्मॉल क्वांटिटी में प्लान करना पड़ेगा, ठीक है। और देखिए बुलिश मार्केट की खास बात यही होती है कि आपको इंट्राडे में मोमेंटम उतने अच्छे नहीं मिलेंगे, लेकिन मार्केट में पोजिशनल जो बैठा रहेगा उसको मार्केट में ज़्यादा फायदा होता है। और आप ये पिछला भी आप टाइम जाके देख सकते हैं, जैसे सेलिंग मोमेंटम जो है वो इंट्राडे में आपको बहुत अच्छे अच्छे मिलेंगे। देख रहे हैं, ये देख रहे हैं आप, ठीक है। जैसे आप यहाँ पर भी देखिए सेलिंग मोमेंटम आपको कितना इंट्राडे में कितना अच्छा मार्केट में देखने को मिला, यहाँ पर मार्केट में कितना अच्छा देखने को मिला, ठीक है। ये देखिए इंट्राडे में कितना मोमेंटम, ये देखिए कितना मोमेंटम अच्छा मिला यहाँ पर, ठीक है। और वहीं बाइंग मोमेंटम जो होगा वो बहुत ज़्यादा चांस हो जाएगी कि मार्केट गैप अप ओपन हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद मार्केट ऊपर मूव करेगा तो आपको ये भय लगा रहेगा मन में कि यार मार्केट वैसे ही गैप अप ओपन हो गया है, अब यहाँ से और कितना ऊपर जाएगा, ठीक है। उस फियर की वजह से हम मार्केट में वो ट्रेंड राइड नहीं कर पाते हैं जो इंट्राडे बेसिस में मिलते हैं, ठीक है। तो और जो मार्केट इस तरीके का मार्केट होते हैं, जो साइडवेज मार्केट होते हैं, तो इसमें तो हमें एटलीस्ट पता रहता है कि यार देखो यहाँ पर एक सपोर्ट है, तो यहाँ पर मार्केट अगर सेलिंग के लिए आ रहा है तो यहाँ तक तो एटलीस्ट आ ही जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप अपने एटलीस्ट टारगेट डिसाइड कर सकते हो। लेकिन जब मार्केट ऑल टाइम हाई के आसपास चल रहा है तो आप वहाँ पर टारगेट भी नहीं सोच सकते हो कि बॉस कहाँ तक मार्केट जाएगा, ठीक है। तो केवल हमारा जो फर्ज है वो केवल इतना ही है, अगर मार्केट ऊपर जा रहा है तो मार्केट को हमें फॉलो करते चलना है।
मार्केट को फॉलो करते चलिए, और अगर मार्केट में कोई भी नेगेटिव प्राइस एक्शन बनता है तो वहाँ पर आप अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। शॉर्ट मार्केट में अभी बिल्कुल मत प्लान करिएगा। सिमिलरली Banknifty में भी अगर मार्केट कोई फ्लैट ओपनिंग देता है, फ्लैट ओपनिंग दे के मार्केट अपसाइड पर क्रॉस करता है, हाई क्रॉस करता है, तो यहाँ पर हम फिर से बाय कर सकते हैं। अगर आपको बाइंग में अभी दिक्कत लग रही है तो उसको क्वान्टिटी को छोटी कर लीजिए, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। फिर उसके बाद मार्केट में आप ईजिली बैठे रह सकते हैं। <clears throat> ठीक है, बढ़ते हैं फिन Nifty की तरफ। फिन Nifty का अगर हम मार्केट एनालिसिस करते हैं तो देखिए फिन Nifty में कल के दिन थोड़ा हम देखिए बात यहाँ पर यही आ जाती है कि क्योंकि मार्केट इतने दिन से कंटिन्यूसली अपसाइड पे मूव कर रहा है, ठीक है, तो अब कल के दिन भी हमें ये एक्सपेक्ट करना कि मार्केट में कल एक्सपायरी है फिन Nifty की, तो एक अच्छा अपसाइड मूव आना चाहिए, ठीक है, तो वो थोड़ा मार्केट से गलत हो जाएगा। लेकिन हम एक चीज़ कर सकते हैं यहाँ पर कि मार्केट अगर फ्लैट ओपनिंग देता है, ठीक है, इस जोन में कहीं मार्केट ओपन देता है, हाई क्रॉस करता है, तो हम पी सेल कर मतलब पुट ऑप्शन सेल कर सकते हैं। तो जो ये निचले लेवल्स हैं 20,300 के, 20,250 के, 200 के, 200 तो हालांकि काफ़ी दूर हो जाएगा, 20,350 के, इनके हम पुट ऑप्शन सेल करके मार्केट में बैठ सकते हैं। क्योंकि <clears throat> जैसा आज का मोमेंटम था मार्केट में, चाहे Banknifty ले लीजिए चाहे फिर Nifty ले लीजिए, ये बहुत एक तरह से हैरासिंग वाला मोमेंटम था, ठीक है। ये आपको आधे दिन मार्केट ने हैरास किया है। अगर आप मार्केट में ट्रेड लेने के लिए बैठे होंगे तो मार्केट में आप पूरे मतलब ऑलमोस्ट 2 बजे तक मार्केट ने हैरास किया है, ठीक है। उसके बाद मार्केट ने ये कुछ एक मोमेंटम दिया है, ठीक है। तो <clears throat> आप अपने आप अगर आप यहाँ पर ट्रेड कर रहे हैं और आप अगर एक या मतलब 2 या 3 ट्रेड से ज़्यादा मार्केट में प्लान कर रहे हैं ट्रेड की, यार अभी ऊपर जा रहा है, यहाँ पर ब्रेकआउट हो रहा है, जैसे मे बी बहुत ज़्यादा चांस है कि मुझे ऐसा लग रहा है देख के कि ये हुआ होगा कि यहाँ पर ये मार्केट ने आपने रेजिस्टेंस मार्क किया होगा, मार्केट ऊपर गया, रेजिस्टेंस लिया, नीचे आया, अब यहाँ पर टाइम पास करा, जब ये ब्रेकआउट दिया होगा तो यहाँ पर कई लोगों ने ट्रेड लिया होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ कहीं पे जब मार्केट साइडवेज जा रहा था तब यहाँ पर ये जो रेड कैंडल यहाँ पर भी लोगों ने ट्रेड लिया होगा, फिर उसके बाद देखा होगा कि ये मार्केट फिर से नीचे घुस रहा है। तो ये फिर से जितनी बार आप यहाँ पर ट्रेड लेंगे ना, एक मैंने आपको बहुत पहले एक थ्योरी बताई थी कि अगर दिन में आपको मार्केट एक बार आपको मार्केट एक फेक ब्रेकआउट देता हुआ दिखाई दे जा रहा है, ठीक है, मान लीजिए कि यहाँ से आपने एक ब्रेकआउट के लिए प्लान किया, या फिर यहाँ पर प्लान किया कोई ब्रेकआउट के लिए, या फिर यहाँ पर ब्रेकआउट के लिए आपने प्लान किया, ठीक है, तो मार्केट अगर आपको एक फेक ब्रेकआउट अगर एक बार दे रहा है दिन में, तो उस दिन फिर आप बिल्कुल ट्रेड मत करिए। और ये मतलब लिख सकते हैं आप अपने हिसाब से या जहाँ कहीं भी आपको सही लगता है, क्योंकि ये मैंने बहुत बार नोटिस किया कि जब मार्केट एक फेक आउट दे देता है दिन में, तो उसके बाद मार्केट बहुत ज़्यादा फिर मतलब वो रिपीट करता रहता है प्रोसेस को, ठीक है। <clears throat> चलिए अब यहाँ पर भी सिमिलर हमारा एनालिसिस रहेगा। अगर मार्केट मान लीजिए किसी भी कंडीशन में गैप डाउन ओपन हो जाता है तो फिर उस केस में हमारे पास एक मतलब एक ही सहारा रहेगा कि बस प्राइस एक्शन देखें और फिर एनालाइज करें कि मार्केट किस तरीके से बिहेव कर रहा है। Open interest अगर आप देखेंगे तो Nifty में भी 20,000 पे अभी भी खड़ा हुआ है open interest, इसी उम्मीद में कि बॉस यहाँ पे मार्केट को रेजिस्टेंस लेना चाहिए, ठीक है। और मार्केट अगर इसके ऊपर अगर प्राइस एक्शन मार्केट ने बना दिया, मान लीजिए कि Nifty ने क्या किया मार्केट ने, क्योंकि अगर मार्केट मान लीजिए फ्लैट ओपन हुआ, ठीक है, अपसाइड पे गया और एक साइडवेज है तो मोमेंटम कर गया, ठीक है, या फिर मार्केट एक प्राइस एक्शन बना गया इस तरीके का, तो फिर ये लोग भी अपनी पोजीशन स्क्वायर ऑफ करेंगे और फिर मार्केट और ऊपर तेज़ी से जाएगा, ठीक है। Banknifty में 45,500 एक इंपॉर्टेंट लेवल बनता जा रहा है। FII data अभी भी NSE की साइड से अपडेट नहीं हुआ है, ठीक है। तो कुल मिला के देखिए मेरे हिसाब से कि मार्केट अभी भी बुलिश दिखाई दे रहा है, किसी भी तरह की शॉर्ट प्लान मत करिए, बाय ऑन डिप्स का मार्केट है ये। और यहाँ पर अपॉर्चुनिटी ढूंढिए कि अगर मार्केट नीचे आता है तो अपॉर्चुनिटी हमें ये ढूंढनी है कि मार्केट में हम बाय कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और dollar और मतलब dollar का अगर मैं एनालिसिस करूँ तो यहाँ पर अभी भी ये <clears throat> थोड़ा वीकनेस यहाँ पर आती हुई दिखाई दे रही है कि बस यहाँ से एक अपसाइड मोमेंटम आया। और देखिए अभी यहाँ पर भी मैं वही पोजीशन यहाँ पर बनाने के लिए एक यहाँ पर जैसा मैंने आपको कहा, मैं हमेशा अपनी ट्रेड को एक ही चीज़ हमेशा मैं आपको मैंने जो बताया ये सोचता हूँ कि बॉस SL कहाँ डालूंगा, ठीक है। अगर यहाँ पर मुझे प्लान करना है तो मैं एक ही ट्रेड प्लान कर सकता हूँ, नॉन डायरेक्शनल वो भी, ठीक है। लेकिन उसका भी क्या है ना कि ऐसा बहुत दूर है, ये फिर ये रेंज रहेगी उसकी, ठीक है। इस रेंज के लिए मैं नॉन डायरेक्शनल अगर प्लान करना चाहता हूँ तो कर सकता हूँ, लेकिन डायरेक्शनल प्लान करने के लिए मेरे पास यहाँ पर SL लगाने की जगह ही नहीं है, क्योंकि अगर मैं शॉर्ट मार्केट में प्लान करूँगा तो मेरे पास यहाँ पर स्टॉप लॉस है, बहुत बड़ा स्टॉप लॉस हो जाएगा। बाय मैं भी यहाँ पर प्लान नहीं कर सकता हूँ, क्यों? क्योंकि मार्केट अभी नीचे साइड पर आ रहा है, तो इस कंडीशन में बाय नहीं करूँगा। अगर एटलीस्ट मार्केट एक ग्रीन कलर कैंडल बनाए उसको क्रॉस करे तब हम मार्केट में बाइंग प्लान कर सकते हैं, उसके पहले नहीं। और नहीं तो क्या कर सकते हैं कि मार्केट सेलिंग के लिए आ गया, फिर बाइंग के लिए, फिर अगर नीचे जा रहा है तो यहाँ पर हम लोग मार्केट में फ्रेश सेलिंग पोजीशन बनाएंगे, क्योंकि ये उस टाइम पे मेरा SL हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर भी मैं अभी कोई भी ट्रेड रिकमेंड नहीं करूँगा dollar में। Nifty, Banknifty दोनों ही बुलिश दिखाई दे रहे हैं। फिर Nifty की एक्सपायरी भी कल बुलिश होती हुई समझ में आ रही है, अनलेस कुछ अनएक्सपेक्टेड होता है कि मान लीजिए मार्केट ऊपर जाता है और फिर वहाँ से एक सेलिंग प्रेशर मार्केट में देखने को मिलता है, तो उसके लिए थोड़ा सा मार्केट में विजिलेंट रहिएगा कल, ठीक है। तो एक्सपायरी कल की थोड़ी सी संभल के ट्रेड करिएगा, ज़्यादा एक्साइटमेंट में आकर ट्रेड मत करिएगा, ठीक है। और इसी के साथ हमेशा की तरह अपने कैपिटल को बचा के ट्रेड करिए, स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करिए, हेज के साथ ट्रेड करिए, and have a safe and happy trading with Sensibull. Bye bye.